हेलो एवरीवन, कैसे हो यार तुम लोग? तो HORTICULTURE का थर्टी क्लास स्टार्ट हो गया है। थर्टी क्लास मतलब देखो HORTICULTURE का वन से ट्वेंटी नाइन्थ क्लास तक कंप्लीट हो गया है और ये थर्टी क्लास है। इसके पहले मैं बता दूं कि ओरिएंटेशन क्लास हुआ है, जनरल एग्रीकल्चर का वन से सिक्स्थ हुआ है, हाँ, और उसके बाद HORTICULTURE हम लोग कर रहे हैं। इसके बाद हम लोग फॉरेस्ट्री स्टार्ट करेंगे। तो देखो हुआ क्या है, बहुत ज़्यादा क्लासेस हो चुकी है। अगर अभी तक आपने स्टार्ट नहीं किया है क्लासेस देखना तो स्टार्ट से देखो, बहुत इन डेप्थ पढ़ाया है मैंने। हाँ, ये देखो चल क्या रहा है, ibpsafo को मैं टारगेट कर रहा हूँ, full course from zero to zenith, start से एंड तक हर एक चीज़ आपको यहाँ पे कराया जाएगा यूट्यूब पे, ठीक है। तो इसमें होगा क्या कि आपको ना देखो स्टार्ट में मैं बहुत बेसिक से बहुत एंड तक डेप्थ तक जा रहा हूँ, उसके बाद फिर क्वेश्चंस भी करेंगे हम लोग लास्ट में, लास्ट टू मंथ्स बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे। एक मॉक भी लाऊंगा मैं, मतलब कोशिश करूँगा मैं, I am just trying to purchase an app, मतलब ऐप खरीदने की कोशिश कर रहा हूँ। तो मैं कोशिश करूँगा कि आपको जल्द से जल्द एक मॉक भी स्टार्ट करने की कोशिश करता हूँ। देखते हैं आगे क्या होता है। देखो टेलीग्राम ग्रुप है, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है। ये वीडियो जब देखते होगे ना स्टार्ट में तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स रहता है, उसमें लिंक है, वहाँ से आप ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे ओपन डिस्कशन है, आप कुछ भी भेज सकते हो, कुछ भी बात कर सकते हो। Approximately thousand subscriber, thousand groups member हो गए हैं, तो ग्रुप मेंबर्स बहुत हो गए हैं, तो आपको हेल्दी डिस्कशन वहाँ पे हो जाएगा। एक देखो टेलीग्राम पेड ग्रुप भी बनाया है मैंने। पेड ग्रुप में क्या है ना कि जैसे जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ और जो भी पढ़ाऊँगा टिल ए एफ ओ, ठीक है, तो सारे पी डी एफ्स वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। तो if you want a P D F, हाँ, जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो पी डी एफ चाहिए तो वो आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। ये देखो वीडियोस में, ये देखो प्लेलिस्ट में जाना, प्लेलिस्ट में देखो यहाँ पे प्लेलिस्ट ही बना दिया है मैंने A F O complete course करके, हाँ। तो ये जो है ना, ये प्लेलिस्ट में जब जाओगे तो यहाँ पे सारे ये जो ओरिएंटेशन क्लास है, जनरल एग्रीकल्चर, HORTICULTURE, सारे क्लास आपको यहाँ पे दिख जाएंगे, ठीक है। तो ये पूरी बातें थी जो आपको हमेशा बताता हूँ मैं, ऑल बिकॉज कि आप अगर पहली बार देख रहे होगे आज तो आपको समझ आएगा कि अच्छा सारे क्लासेस यहीं पे हैं यूट्यूब पे, ठीक है। लास्ट क्लास में देखो हम लोग क्या कर रहे थे। लास्ट क्लास में हम लोग प्रिजर्वेशन, मेथड्स ऑफ प्रिजर्वेशंस कर रहे थे, डिफरेंट डिफरेंट प्रिजर्वेशन टेक्निक्स देखा, जैसे पैस्चराइजेशन, स्टरलाइजेशंस देखा, रेफ्रिजरेशन देखा, सॉल्ट्स से देखा, एंटीबायोटिक्स देखा। आज हम लोग उसी को एक्सटेंड करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट और भी बहुत सारे प्रिजर्वेशन टेक्निक्स हैं, हाँ, उनको हम धीरे धीरे करने की कोशिश करते हैं। तो आज का पहला प्रिजर्वेशन टेक्निक्स होता है केमिकल्स। केमिकल से भी हम लोग प्रिजर्व करते हैं, ठीक है। केमिकल्स देखो, केमिकल से जो प्रिजर्वेशन है ना, उसका आपको एफ पी ओ ने डायरेक्ट किया है। F P O, F P O जो हमने पढ़ा था, एफ पी ओ हमने पढ़ा था, आपको याद, ये होता है food product order, food प्रोडक्ट ऑर्डर। और ये कब आया था आपको याद होगा, इट्स इन 1955। ये, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ये आपको याद रखना है। हाँ, तो ये नो, अ, दो केमिकल को परमिट किए हैं गवर्नमेंट, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दो केमिकल को परमिट किए हैं कि दो केमिकल को आप यूज़ कर सकते हो as a preservative purpose. Preservation के लिए दो केमिकल यूज़ कर सकते हो। वो दोनों कौन सा है, एक तो है सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है, सल्फर डाइऑक्साइड, और दूसरा केमिकल कौन है, दूसरा है बेंजोइक एसिड। दूसरा क्या है, बेंजोइक एसिड, ठीक है। दो केमिकल यूज़ होता है प्रिजर्वेशन में, ठीक है। तो इन दोनों के बारे में हमें पढ़ना है और यहाँ से क्वेश्चंस आने के बहुत हद तक चांसेस, ये बहुत अंडररेटेड पार्ट है। हाँ, यहाँ से क्वेश्चंस बहुत आप नहीं देखे होगे अभी तक, पर ये क्वेश्चंस मतलब आने के बहुत चांसेस मुझे लगते हैं इस बार, तो इसको बहुत ध्यान से पढ़ना, ठीक है। तो ये जो बेंजोइक एसिड है ना, ये किस फॉर्म में यूज़ होता है, इन द फॉर्म ऑफ, लिख लो ऐसे करके, in the form of, in the form of sodium benzoate, ठीक है, sodium benzoate, in the form of sodium benzoate use होता है। तो इसमें क्या होता है कि अगर आप सोडियम बेंजोएट को यूज़ कर रहे हो तो डिफरेंट डिफरेंट वे से, डिफरेंट डिफरेंट, अ, प्रोपोर्शन में यूज़ होता है। जैसे हम लोग अगर आर टी एस में यूज़ कर रहे हैं, आर टी एस, ठीक है, तो इसमें हम लोग हंड्रेड पी पी एम डालेंगे, हंड्रेड पी पी एम डालेंगे। आर टी एस क्या होता है वो भी बताते हैं। फिर अगर हम लोग नेक्टर में डाल रहे हैं, नेक्टर में यूज़ कर रहे हैं फॉर प्रिजर्वेशन, ठीक है, तो भी हम लोग हंड्रेड पी पी एम ही यूज़ करेंगे। हाँ, मगर अगर हम लोग स्क्वैश में यूज़ कर रहे हैं, क्रश में यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, और कॉर्डियल में यूज़ कर रहे हैं, हाँ, तो यहाँ हम लोग कितना डालेंगे इसको प्रिजर्व करने के लिए सिक्स हंड्रेड पी पी एम। अच्छा, बात आती है कि R T S nectar squash है क्या। देखो, ये काइंड ऑफ फ्रूट जूसेस होते हैं जो अनफर्मेंटेड होते हैं, ठीक है। तो आर टी एस क्या होता है, रेडी टू सर्व जूसेस होते हैं, ठीक है। आर टी एस क्या होता है इसके बारे में मैं डिटेल में भी पढ़ाऊंगा, पर अभी आप देख लो आर टी एस होता है रेडी टू सर्व। इसमें फ्रूट जूसेस जो होते हैं ना, फ्रूट जूसेस, आर टी एस में फ्रूट जूसेस जो होते हैं वो मात्र टेन परसेंट फ्रूट जूसेस होते हैं, और इसमें टेन परसेंट आपको सॉल्युबल सॉलिड्स होते हैं। क्या होते हैं, सॉल्युबल सॉलिड्स। ये हम लोग आर टी एस के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है, आर टी एस के बारे में बात कर रहे हैं, है ना। तो ये क्या होता है कि इसमें आपको इट्स रेडी टू सर्व, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, ready to, ready to serve, इसका फुल फॉर्म है R T S. R T S क्या होता है, रेडी टू सर्व।
ठीक है, तो ये चीज़ होती है आर टी एस। वही नेक्टर में अगर हम लोग बात करें, अगर हम लोग नेक्टर की बात करें तो इसमें हम लोग ट्वेंटी परसेंट फ्रूट जूसेस होते हैं, जहाँ की आर टी एस में टेन परसेंट होते हैं, यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट होते हैं और फिफ्टीन परसेंट आपको सॉल्युबल सॉलिड्स होते हैं, सॉल्युबल सॉलिड्स, ठीक है, फिफ्टीन परसेंट, है ना। तो ये दोनों में डिफरेंस होता है, दोनों का अगर डिफरेंस बात किया जाए तो ये दोनों का डिफरेंस होता है। अगर नेक्टर की बात करें तो it's commonly prepared, commonly prepared by, ये किससे बनता है, ये different different mangoes, different different, uh, uh, fruit से बनता है, जैसे मैंगोज़, पपाया, बेर, है ना, फिर आपको हो गया आंवला, डिफरेंट डिफरेंट फ्रूट से आप देखोगे कि नेक्टर बनता है। तो ये आपको चीज़ें हैं जो बेंजोइक एसिड में यूज़ होता है। तो in the form of sodium benzoate R T S में कितना यूज़ होता है ये आपको दिमाग में रखना है। हाँ, फिर आपको नेक्टर में कितना यूज़ होता है ये दिमाग में रखना है, और स्क्वैश में कितना यूज़ होता है ये दिमाग में रखना है। हालांकि आर टी एस नेक्टर के बारे में जो मैंने आपको पढ़ा है ये बाद में आपको फ्रूट बेवरेजेस में पढ़ाता ही, पर अगर आप अभी ही पढ़ ले रहे हो तो इट्स गुड, कोई नहीं। और यहाँ पे देखो कॉर्डियल, अगर हम लोग कॉर्डियल के बारे में भी देख लें तो कॉर्डियल में जो होता है ना वो ट्वेंटी फाइव परसेंट जूस होता है, फ्रूट जूस, ठीक है, ट्वेंटी फाइव परसेंट होता है। और इसमें होता है थर्टी परसेंट टी एस एस, ये जो टोटल सॉलिड, सॉल्युबल सॉलिड्स जो होता है ना वो थर्टी परसेंट होता है, वन पॉइंट फाइव परसेंट एसिड्स होता है, वन परसेंट फाइव परसेंट एसिड होता है, एंड इसमें three hundred fifty P P M sulphuric acids डालते हैं, sulphuric acid it's for it's use to, क्या होता है, इट्स यूज्ड फॉर, uh, प्रिजर्वेशन। देखो ये जनरली यूज़ कहाँ होता है, कॉर्डियल जो होता है ना, ये जो कॉर्डियल है ना उसके बारे में हम लोग बात करें, कॉर्डियल जनरली यूज्ड क्या होता है, it's, it's used for wine blend करने के लिए, वाइन को ब्लेंड करने के लिए यूज़ होता है, ठीक है। It's make, made from, made from, made from lime, ठीक है, लाइम और यू कैन से लेमन, ये लाइम या लेमन से बनता है, ओके। चलिए, तो ये था पूरा आपको बेंजोइक एसिड की कहानी, हाँ समझ गए। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं सल्फर डाइऑक्साइड की। Sulphur dioxide it's also act as a, it, आप यहाँ पे लिख लो, it, it act as a antioxidant, antioxidant and bleaching agent. ये एंटीऑक्सीडेंट और ब्लीचिंग एजेंट के काम में भी आता है, ठीक है। तो ये, ये किस फॉर्म में यूज़ होता है, ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है यूज्ड किस फॉर्म में होता है, used in the form of for preservation, used किस फॉर्म में होता है, तो हम लोग लिखेंगे सल्फाइट, सल्फाइट, बाईसल्फाइट, ठीक है, फिर आपको मेटासल्फाइट, मेटाबाईसल्फाइट, ठीक है, इन सब यूज़ में होता है, ठीक है। तो इसका भी एक परमिसेबल अमाउंट होगा जो यूज़ होता होगा, जितना जितना आपको डालना है, परमिसेबल, परमिसेबल अमाउंट। जैसा हमने इसमें देखा कि परमिसेबल अमाउंट इतना इतना था, मतलब आर टी एस में हंड्रेड पी पी एम था, नेक्टर में हंड्रेड पी पी एम था, स्क्वाश में सिक्स हंड्रेड पी पी एम था। तो इसमें भी सल्फर डाइऑक्साइड अगर प्रिजर्वेशन के लिए यूज़ कर रहे हैं तो उसका भी कुछ एक परमिसेबल अमाउंट होगा कि उतना ही डालना है हमको, है ना। तो उसमें देखो आर टी एस की बात करें, R T S and nectar, R T S and nectar में, तो आर टी एस नेक्टर में हंड्रेड पी पी एम आप डालोगे तो चलेगा। और देखो स्क्वैश, ठीक है, क्रश, कॉर्डियल, ठीक है, इसमें कितना डालना होगा, इसमें आप थ्री फिफ्टी पी पी एम डाल देना। देखो यहाँ पे अगर हम लोग थोड़ा याद करने की कोशिश करोगे तो आर टी एस नेक्टर इसका भी सेम है, इसका भी सेम है, कोई इशू नहीं है याद करने में, ठीक है। आर टी एस नेक्टर पूछता है तो दोनों, इवन ऑन सल्फर डाइऑक्साइड और बेंजोइक एसिड, कोई मतलब नहीं है, दोनों में हंड्रेड पी पी एम कर दोगे कोई दिक्कत नहीं होगा। पर स्क्वाश, क्रश और कॉर्डियल में यहाँ सिक्स हंड्रेड पी पी एम use हो रहा था बेंजोइक एसिड में, वहीं पे हम लोग यहाँ पे थ्री हंड्रेड फिफ्टी पी पी एम में ही हम लोग यूज़ कर लेते हैं एज मेंशन्ड हेयर। यहाँ पे हम लोग सल्फ्यूरिक एसिड अगर डाल रहे थे तो वो थ्री हंड्रेड फिफ्टी पी पी एम डाल रहे थे, ठीक है। तो ये पूरा पूरी केमिकल्स का लोचा था, इसमें केमिकल इंपॉर्टेंट हो जाता है फॉर प्रिजर्वेशन। और इसका जो, इसको याद करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स है, हल्का सा, तो हल्का कॉम्प्लेक्सिटी चीज़ तो अभी ए एफ ओ चाहते हैं ना, तो ए एफ ओ में क्वेश्चंस आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट हम लोग क्या बात करेंगे, नेक्स्ट देखो सॉल्ट बात किया था कि फिफ्टीन से ट्वेंटी फाइव परसेंट यूज़ होता है। अभी बात कर लेते हैं शुगर का, ठीक है। शुगर, तो शुगर कितना यूज़ होता है, शुगर प्रिजर्वेशन के लिए यूज़ अगर हम लोग कर रहे हैं तो इट्स, इट्स यूज़ सिक्सटी सिक्स परसेंट, सिक्सटी सिक्स परसेंट और मोर, ठीक है, इससे ज़्यादा या और मोर यूज़ होता है। देखो ये बहुत सारी चीज़ों के लिए यूज़ होता है। यूज्ड फॉर, अगर हम लोग बात करें used for preservation of, preservation of किस किस चीज़ के लिए यूज़ होता है, इट्स लाइक कैंडी, कैंडी बोल सकते हो, क्रिस्टलाइज्ड फ्रूट्स, क्रिस्टलाइज्ड फ्रूट्स को भी आपको ये करता है, ग्लेज फ्रूट्स जैसे आ, आप ममलेट बोल सकते हो, ममलेट्स, ठीक है, इन सब चीज़ों को प्रिजर्व करने के लिए यूज़ होता है। नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कार्बोनेशन, कार्बोनेशन। अब ये कार्बोनेशन क्या है वो हम लोग देखते हैं।
बेसिकली कार्बोनेशन क्या है, हम लोग कार्बन डालते हैं इन वाटर, इन वाटर और बेवरेजेस, ठीक है। कार्बोनेशन क्या प्रोसेस है? Process of dissolving sufficient amount of carbon dioxide पानी में या बेवरेजेस में माइक्रोबियल एक्टिविटी को कम करने के लिए, ठीक है। तो इन चीज़ों को करते हैं और इसमें आप लोगों को लगभग 14.6 ग्राम ऑफ CO2 पर लीटर चाहिए, ठीक है। तो कार्बोनेशन पहले देखते हैं है क्या, तो इसको हम लोग लिख लो पहले कि कार्बोनेशन होता क्या है। तो it's a process of dissolving CO2 in water और बेवरेजेस। ये करते क्यों हैं, क्यों कर रहे हैं हम carbonation? To inhibit, to inhibit microbial activity, ठीक है। कार्बोनेशन इसीलिए कर रहे हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कार्बोनेशन। कार्बोनेशन देखो करते क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है, ये है 14.6 ग्राम ऑफ CO2 पर लीटर, ठीक है। पर लीटर हम लोग कितना यूज़ करते हैं, 14.6 ग्राम ऑफ CO2। ये सबसे इंपॉर्टेंट है कार्बोनेशन के पूरे प्रोसेस में, ये चीज़ आपको याद रखना है। ये करते इसमें लगता कितना है, इसमें हम लोग क्वांटिटी कितना डालते हैं प्रिजर्वेशन के लिए, ताकि इनहिबिट हो पाए, कम हो पाए, जो माइक्रोबियल एक्टिविटी है उसको हम लोग एक कंट्रोल वे में रख पाए, जो कि वो जो फूड या बिवरेजेस है ना उसको ख़राब ना करे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या बात करेंगे, next will talk about dehydration. Dehydration, चलिए बेसिकली डिहाइड्रेशन होता क्या है, मॉइस्चर फूड से हटाना, फूड मटेरियल से हटाना मॉइस्चर, ताकि वो मॉइस्चर ना उस फूड को ख़राब ना कर पाए। हाँ, तो हम लोग क्या लिखेंगे डिहाइड्रेशन के लिए, it's, it's something like removal of moisture from food material for preservation. Preservation के लिए जो हम लोग मटेरियल, हम लोग जो मॉइस्चर यूज, अ, हटा रहे हैं उस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं डिहाइड्रेशन। तो डिहाइड्रेशन के लिए एक टेम्परेचर मेंटेन करना पड़ता है, वो टेम्परेचर है 43 डिग्री सेंटीग्रेड, 43 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। 43 डिग्री सेल्सियस एक इनिशियल टेम्परेचर, इसको क्या बोल सकते हो आप, इनिशियल टेम्परेचर, इनिशियल टेम्परेचर होता है। उसके बाद हम लोग ग्रेजुअली बढ़ाते हैं, वो डिपेंड करता है कि आप किस चीज़ को डिहाइड्रेट, किस चीज़ को आप डिहाइड्रेट कर रहे हो, किस चीज़ को प्रिजर्व कर रहे हो। अगर हम लोग वेजिटेबल्स को प्रिजर्व कर रहे हैं, वेजिटेबल्स को प्रिजर्व करने की बात कर रहे हैं, तो आ, ये अच्छे से स्क्वायर नहीं हुआ, वेजिटेबल्स को प्रिजर्व करने की बात कर रहे हैं तो ये हम लोग 43 डिग्री से ग्रेजुअली कितना बढ़ा देंगे, ग्रेजुअली बढ़ा देंगे 66 डिग्री सेल्सियस तक, ठीक है। ग्रेजुअली 43 डिग्री से हम लोग 66 डिग्री बढ़ा देंगे if we are preserving vegetables. और अगर हम लोग यही प्रिजर्वेशन फ्रूट्स में कर रहे हैं, if we are preserving fruits, तो फ्रूट्स के लिए क्या करेंगे हम लोग, ये जो, अ, 43 डिग्री है इसको हम लोग इंक्रीज़ कर देंगे टिल कितना इंक्रीज़ कर देंगे, 66 से 71 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। ये चीज़ आपको समझने वाली है डिहाइड्रेशन में, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। देखो अब एक चीज़ और है, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट डिहाइड्रेशन के लिए क्या हो जाता है कि डिहाइड्रेशन जो है ना उसमें मॉइस्चर कंटेंट 6 से 8% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। देखो एक आइडियल, आइडियल मॉइस्चर कंटेंट, हम लोग क्या बात करेंगे, आइडियल मॉइस्चर कंटेंट, मॉइस्चर कंटेंट, एक आइडियल मॉइस्चर कंटेंट कितना होना चाहिए किस चीज़ में, दो चीज़ की बात करेंगे। एक आइडियल मॉइस्चर कंटेंट वेजिटेबल्स में कितना होना चाहिए और बात करेंगे फ्रूट्स में कितना होना चाहिए। हाँ, दोनों का अलग-अलग होता है आइडियल मॉइस्चर कंटेंट जो होना चाहिए, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस आ सकते हैं कि आइडियल मॉइस्चर कंटेंट कितना होना चाहिए। तो अगर हम लोग वेजिटेबल्स की बात करें तो वेजिटेबल्स में आइडियल मॉइस्चर कंटेंट होता है 6 से 8%, ठीक है। हर चीज़ का एक आइडियल मॉइस्चर कंटेंट होता है, जैसे ऑयल सीड क्रॉप्स का, वे-, अ, सीरियल्स का भी, वीट का भी, राइस का भी, वो हम लोग सब पढ़ेंगे, स्टोरेज के लिए कितना रहता है, सब चीज़ पढ़ेंगे, ठीक है। पर अभी हम लोग वेजिटेबल्स और फ्रूट्स का पढ़ रहे हैं। तो फ्रूट्स वेजिटेबल्स में कितना होता है, 6 से 8% आपको आइडियल मॉइस्चर कंटेंट देखा जाता है। और वही बात अगर फ्रूट्स की करें तो इसमें कितना होता है, 10 से 20%, 10 से 20% इसका आइडियल मॉइस्चर कंटेंट होता है किसका, फ्रूट्स का, है ना। ये इंपॉर्टेंट होता है। एक प्रोसेस होता है उसको बोलते हैं स्वेटिंग, स्वेटिंग, ठीक है, ये प्रोसेस होता है स्वेटिंग। स्वेटिंग होता है क्या एक्चुअली, एक्चुअली ना मॉइस्चर कंटेंट को इक्वलाइज्ड किया जाता है, हाँ, by keeping a preserve material. जैसे मान लो एक किसी मटेरियल को प्रिजर्व किए हुए हो और वो बहुत ज़्यादा प्रिजर्वेशन हो गया, तो उसको ना नॉर्मल वे में, नॉर्मल टेम्परेचर में लाने के लिए हम लोग इक्वलाइज करते हैं कि जितना टेम्परेचर, जितना मॉइस्चर कंटेंट अभी रूम का है, ठीक है, उस लेवल में आएगा तभी तो वो खाने में अच्छा लगेगा ना। तो इक्वलाइज्ड करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, प्रिजर्व मटेरियल को बिन्स या बॉक्सेस में कहीं भी रख देते हैं, ठीक है, थोड़े दिनों के लिए रख देते हैं। तो उससे क्या होता है कि वो एक नॉर्मल नॉर्मल वे में नॉर्मल फूड बन जाता है। जैसे नॉर्मल जब तुम लाए थे ना तो वो प्रिजर्वेशन से बाहर आ जाता है और उसको तुम अच्छे से खा सकते हो, उसका टेस्ट वेस्ट वही नेचुरल नॉर्मल ही रहेगा। तो हम लोग क्या बोलेंगे, a process, a process which is done to equalize moisture. ये एक प्रोसेस है जो किया जाता है, uh, टू इक्वलाइज मॉइस्चर कंटेंट, हाँ, by keeping it in boxes, है ना। ये पूरा प्रोसेस है स्वेटिंग का। एक और प्रोसेस होता है सल्फ्यूरिंग। सल्फ्यूरिंग क्या होता है? सल्फ्यूरिंग एक प्रोसेस है जो सल्फर डाइऑक्साइड जो है ना उसको फ्यूम करते हैं। फूड मटेरियल्स में सल्फर डाइऑक्साइड्स डालते हैं क्योंकि ना उसको प्रिवेंट करना रहता है हमें डिस्कलरेशन से। तो ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है कि अगर आपको एक कोई भी फूड मटेरियल को डिस्कलरेशन से आपको बचाना है तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, उसके लिए हम लोग करते हैं सल्फ्यूरिंग। सल्फ्यूरिंग, ठीक है। सल्फ्यूरिंग क्या होता है? Sulphuring is a process to prevent the food material to, uh, for being discoloration. Discoloration से बचाने के लिए हम लोग ये प्रोसेस करते हैं, ठीक है। Process of fuming the food material, ठीक है। सल्फ्यूरिंग क्या होता है? It is the process of fuming the food material, ठीक है, थ्रू, थ्रू सल्फर डाइऑक्साइड, है ना, टू प्रिवेंट डिस्कलरेशन। डिस्कलरेशन देखो सल्फ्यूरिंग बेसिकली आप कहाँ देखोगे, आप पोटैटो स्लाइसेस में देखोगे। पोटैटो स्लाइसेस में सल्फ्यूरिंग होता है। Potato slices are done through sulphuring, ठीक है। सल्फ्यूरिंग प्रोसेस पोटैटो स्लाइसेस में यूज होता है। ओके, तो ये था पूरा मेथड ऑफ प्रिजर्वेशन जिसमें हम लोगों ने सब कुछ कवर किया, लाइक, uh, सेप्सिस, पेस्चराइजेशन, लास्ट क्लास में देखोगे तो पेस्चराइजेशन, स्टेरिलाइजेशन, ये सब सब हमने किया। इस बार बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इस लेक्चर में हमने बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें किया, जैसे केमिकल्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, हाँ, उसके बाद हमने, अ, कार्बोनेशन, डिहाइड्रेशन, सारे चीज़ किए, है ना। चलिए और कुछ कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं। एक और टर्म्स आप देखोगे ब्लांसिंग। ब्लांसिंग ये बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा डिफरेंट है इसलिए इंपॉर्टेंट है। ये जो ब्लांसिंग है ना, इसको प्री कुकिंग भी बोलते हैं, और you can say pre cooking, और उसको एक और नाम से बोलते हैं और स्कैल्डिंग। ये देखो नाम जो चेंजेस रहते हैं ना, ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि आपको दूसरे नाम से दे देगा और आप कंफ्यूज हो जाओगे ये इसका मीनिंग क्या होता है, ठीक है। तो देखो ब्लांसिंग, प्री कुकिंग और स्कैल्डिंग तीनों ये एक थर्मल प्रोसेस है जो वेजिटेबल्स में यूज़ होता है। हाँ, mostly use in vegetable, mostly used in vegetables, ठीक है। It's a thermal process, थर्मल प्रोसेस। देखो इसमें करते क्या है, जैसे मान लो एक वेजिटेबल है ना, उसको वार्म बाथ दे दिए गर्म पानी में और स्टीम चैम्बर में रखें, ठीक है, तो उससे क्या होता है ना, माइक्रोबियल लोड्स जो होता है कम हो जाता है। उसके बाद क्या होता है ना, उसका लॉन्गेविटी बढ़ जाता है। ये जनरली जो होता है ना, it's done in, it's carried out at, at hundred degree Celsius, ठीक है। ये करते कितने हैं, टू से फाइव मिनट्स। ये, ये, ये जो चीज़ है ना, ये आपको याद रखना है, ठीक है। हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तो याद रखना है, टू से फाइव मिनट्स ये जो है ये भी आपको याद रखना है। हंड्रेड डिग्री सेल्सियस टू से फाइव मिनट। जनरली ब्लांचिंग करता क्या है, एंजाइम्स को इनएक्टिवेट कर देता है। जैसे आप एग्जाम्पल ले लो, जैसे आपको ले लो बनाना, बनाना, एप्पल, ठीक है, और पोटैटो। ये क्या करता है ना, इनके एंजाइम्स को इनएक्टिवेट कर देता है। उसके बाद क्या होता है ना कि ये जो डिटोरिएशन होता है वो स्लो हो जाता है। जैसे बनाना के एंजाइम्स को it, uh, deactivate the enzyme, enzyme जो भी बनाना एप्पल में पाया जाता है उसको कर देता है, आपको डीएक्टिवेट कर देता है। जैसे देखो बनाना को जो ब्राउनिंग करता है ना, ब्राउनिंग, आ, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है कि browning of banana is due to किसके लिए होता है, फिनोलो ऑक्साइड्स के कारण। एप्पल हुआ, पोटैटो, पोटैटो ब्राउन तो हो जाता है, हाँ पोटैटो भी ब्राउन होता है, बनाना, एप्पल, पोटैटो, ये सब जो ब्राउन होता है इट्स बना, it's due to, due to, due to किसके कारण होता है, फिनोलो ऑक्साइड, फिनोलो ऑक्साइड। ब्राउनिंग किसके कारण होता है, it's due to phenolo oxide, ठीक है। तो क्या बोलते हैं कि ये जो एंजाइम है, ये जो फिनोलो ऑक्साइड है, इसको डीएक्टिवेट कर देता है, ठीक है। डीएक्टिवेट करने से क्या होता है, लॉन्गेविटी बढ़ जाता है। बस यही चीज़ आपको है ब्लांचिंग में, प्री कुकिंग में, और या you can rather say scalding. तीनों नाम, तीनों नाम आपको याद रखना है, ठीक है। फिर एक होता है लाई पीलिंग। क्या होता है, एक और टर्म होता है, उसको बोलते हैं लाई पीलिंग। लाई पीलिंग, देखो पील मतलब क्या होता है, छिलना। किसी चीज़ को फ्रूट के ऊपर वाले जो पोर्शन है ना, उसको हम लोग छिल देते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या करते हैं, उसको हम लोग एक प्रिजर्वेशन में डाल देते हैं, है ना। प्रिजर्वेशन में क्या डालते हैं, caustic soda, one से टू परसेंट कॉस्टिक सोडा होता है, हाँ, लगभग ज़ीरो से फाइव या टू मिनट्स तक हम लोग डालते हैं, हाँ, और इस प्रोसेस को लाई पीलिंग बोलते हैं, हाँ। तो lye peeling, uh, it's done in fruits and vegetable, ठीक है, it is done in fruits and vegetables, है ना। फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में करते हैं। जैसे फ्रूट्स की बात करें तो आप देखोगे फ्रूट्स कौन-कौन से फ्रूट्स में करते हैं, तो you can say peaches, फिर आप देखोगे स्वीट पोटैटो, हाँ फिर आप देखोगे स्वीट पोटैटो तो वेजिटेबल्स में आ जाएगा, आप ऑरेंजेस, एप्रिकॉट्स, हाँ इन सब चीज़ों में हम लोग, इन सब फ्रूट्स में हम लोग करते हैं। फिर वेजिटेबल्स की बात करोगे तो वेजिटेबल्स में कैरेट में करते हैं, स्वीट पोटैटो, स्वीट पोटैटोज़ में करते हैं, ठीक है। तो इसको क्या करते हैं कि बिफोर प्रिजर्वेशन, हाँ स्टेप्स क्या है, स्टेप्स कि बिफोर प्रिजर्वेशन, हाँ what we do, we dip it in caustic soda, one, one से two percent boiling caustic soda, boiling caustic soda में हम लोग डिप कर देते हैं। कितने देर के लिए? फॉर, ये भी इंपॉर्टेंट है, 0.5 से 2 मिनट्स, इधर 30 सेकेंड्स बोल सकते हो और 2 मिनट्स, ठीक है। तो इसके बाद क्या करते हैं, मिनट्स, हाँ तो उसके बाद ये क्या करते हैं, it's called, it's called lye peeling. Lye peeling क्या होता है, it's done in fruit and vegetable, it's, it's यहाँ पे लिख लो, it's, it is the peeling of fruit, ठीक है, it's called, it is a peeling of fruit, peeling मतलब छिलना, पीलिंग ऑफ फ्रूट ये होता है, और वेजिटेबल ये होता है लाई पीलिंग का पूरा प्रोसेस। एक आप सुनोगे ब्राइन सॉल्यूशन, ब्राइन सॉल्यूशन क्या होता है, देखो सॉल्ट एन ए ओ एच जो होता है, सॉल्ट का क्या होता है, सॉल्ट बोलते हैं N A O H, sodium N A O H, sodium hydroxide. देखो इसको लिखते हैं, देखो सोडियम हाइड्रोक्साइड जब वाटर में डिजॉल्व करते हैं ना, तो उसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं as a preservation, it's called brine solution, ठीक है, it's, it's called brine solution. और हम लोग जो, जो भी, अ, वेजिटेबल्स या फ्रूट को वॉश, अ, कैन करते हैं ना, कैनिंग टेक्निक्स, कैनिंग टेक्निक्स मैं आपको बताऊंगा अभी, तो कैन करते हैं ना, तो उसको हम लोग वॉश करते हैं ब्राइन सॉल्यूशन में। तो सबसे पहले हम लोग क्या देख लेते हैं, हम लोग को ब्राइन सॉल्यूशन देखना है, ब्राइन सॉल्यूशन, ब्राइन सॉल्यूशन, ठीक है। तो ब्राइन सॉल्यूशन क्या है, तो brine solution is a salt dissolve in water. Brine solution क्या है, salt dissolve in water. Salt से मेरा क्या मतलब है, N A O H, N A O H dissolve in water is called brine solution. Brine solution ये जो एन ए ओ एच है ना, वो बड़ा कम मात्रा में रहता है, मतलब ये सॉल्ट जो है वो आपको रहेगा 1 से 3%। जो एन ए ओ एच यूज़ करते हैं हम लोग 1 से 3%। Brine solution, why we use brine solution, क्यों यूज़ करते हैं ब्राइन सॉल्यूशन? तो बिफोर, अ, यहाँ लिख लो why we use it, why Why we use it, क्यों यूज़ करते हैं? तो before canning we wash the fruits and vegetables, ठीक है। फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स को हम लोग वॉश करते हैं बिफोर कैनिंग। कैनिंग करने के पहले। कैनिंग क्या होता है? कैनिंग एक टेक्निक्स होता है जिसके कारण हम लोग एक सील्ड कंटेनर में रखते हैं, ठीक है। सील्ड कंटेनर में हम लोग रखते हैं आपको, अ, फूड्स को, फूड आइटम्स को सीड, अ, अ, क्या बोलते हैं उसको, सील्ड कंटेनर में रखते हैं। वो जो सील्ड कंटेनर होता है ना, वो क्या चीज़ का बना रहता है? वो स्टील का बना रहता है। मतलब उसमें 98%, 99% आपको स्टील रहता है और एक thin coating, thin coating tin का भी रहता है, ठीक है। तो कैनिंग लिख लेते हैं, कैनिंग। हाँ, कैनिंग क्या है? Canning it is a process, it's a process in which we, uh, put a food item on a sealed container, ठीक है। It is a process in which we put a food item in a sealed container. Sealed container में हम लोग फूड आइटम को रखते हैं। तो कैनिंग में साथ क्या है ना कि, आ, ये बेसिकली ना, आ, कैन, कैंस जो होते हैं ना, उसमें वो 98.5% जो होता है ना वो शीट स्टील होता है, शीट स्टील होता है, ठीक है। Thin coating, thin coating of tin भी होता है, ठीक है। ये एक होता है, ये एक होता है, दो चीज़ होता है आपको कैन में। जो कैन होता है वो आपको बना रहता है 98.5% स्टील से और एक थिन कोटिंग ऑफ टिन भी होता है। हाँ, ये चीज़ आपको जानना है। नेक्स्ट एक चीज़ क्या है, देखो कौन सा, अ, अ, जो विटामिन्स है वो हीट रेसिस्टेंस है और कौन सा जो है वो सेंसिटिव है हीट रेसिस्टेंस, मतलब हीट के बाद वो विटामिन उड़ जाता है। जैसे कुछ उसको गर्म, जैसे आप देखो विटामिन, विटामिन ए, डी और बीटा कैरोटीन, देख, ठीक है, vitamin A, D and beta carotene जो है वो रेसिस्टेंट टू हीट इफेक्ट है, रेसिस्टेंट टू हीट इफेक्ट। मेरा कहने का ये मतलब है कि अगर इस कोई, अ, फ्रूट में, कोई फूड में विटामिन ए है, विटामिन डी है या विटामिन बीटा कैरोटीन है, ठीक है, तो वो उसको हम लोग अगर हीट करते हैं तो ये विटामिन्स उड़ेगा नहीं, ये विटामिन्स रिटेन करेगा। मतलब आप खाओगे ना, अगर उसको गर्म करके खाओगे तो वो आपके अंदर जाएगा, मतलब ये कोई, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसा नहीं है कि आप विटामिन, अ, ए, विटामिन डी युक्त अगर उसको कुछ गर्म कर रहे हो या हीट कर रहे हो तो वो उड़ जाएगा। पर यहीं पे एक और होता है, जैसे विटामिन बी वन, विटामिन बी वन अगर किसी फूड आइटम में विटामिन बी वन है तो it is sensitive, it is sensitive to heat. तो इसको अगर आप हीट दोगे तो वो उड़ जाएगा, तो it's very sensitive to heat, है ना। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और ये जो है रेसिस्टेंस होता है टू हीट इफेक्ट, ठीक है। तो ये पूरा पूरी कैनिंग टेक्निक जो है ये कहलाता है आपको, हाँ। तो इन चीज़ों को हमने आज देखा, हमने आज क्या क्या देखा, हमने सारे प्रिजर्वेशन टेक्निक्स को देख लिया, कैसे कैसे प्रिजर्वेशन होता है। नेक्स्ट हम लोग कुछ फूड बेवरेजेस के बारे में देखेंगे, जैसे बार्ले वाटर होता है, जैसे आपको आज पढ़ाया ना sweet and juice, R T S देखा ना, नेक्टर देखा, कॉर्डियल्स देखा, वैसे ही बहुत सारा होता है, स्क्वैश होता है, क्रशेज होता है, सिरप्स होते हैं। फिर जैम वैम के बारे में पढ़ना है। जैम मुझे बहुत इंपॉर्टेंट लगता है हर साल, पर यार हर साल क्वेश्चंस नहीं आते हैं। हाँ, लास्ट इस साल भी मैं सोचा था कि जैम जेली से एक क्वेश्चन ज़रूर आएगा, पर नहीं आता। पर कोई बात नहीं, हम लोग इसको फिर से मेंटेन कर लेंगे कि अगर कभी आ जाए तो वो ट्वेंटीज़ में रहेगा ये क्वेश्चन, बहुत कम लोग इन सब क्वेश्चंस को करेंगे, ठीक है। तो हम लोग वो ट्वेंटीज़ में घुसने की कोशिश करेंगे। चलो हम लोग मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चलो बाय बाय।